ओम नमहा अयुद्या में भगवान राम के मंदिर की प्रतिष्टा हो चुकी है भगवान राम अयुद्या में फिर से विराजमान हो चुके है और आप बक्तों को दर्शन दे रहे हैं आशिरवात दे रहे हैं और आपके जीवन को धन्य बना रहे है उनकी उर्जा से उनकी आशिरवात से अयुद्या में जाने वाले भगतों की भीर दीन प्रतिदीन बढ़ रही है भगवान राम लल्ला के आशिरवात की गुरुपा अपने जीवन में प्राप्त करने के लिए बगत दर्शन को अयुद जा रहे है आज राम नौमी की इस पावन अउसर पर दिव्या उसर पर आप घर में बैठकर भगवान राम की उर्जा और आशिरवात प्राप्त कर सके आप इतने चैतन्य वंत उर्जा से अपने अंदर की आत्मा में जागरुति ला सके जैसे कि आप स्वयम खुद राम अंदिर रायोग्या में बैठकर इस मंत्रशक्तिपात को सुन रहे हैं जैसे कि भगवान राम के मुख से सुन रहे हैं भगवान राम आपको उपदेश आदेश और आशिरवाद की उर्जा दे रहे हैं ऐसा यह दिव्यम नंत्रशक्तिपात की अनुपती आप घर बैठे ऑ गोर्शिर बैठ को मिखताओ का यह दर गवान राम नुपती यहां घर गविन्द के यहर इस upwards और फेशित्व taken इसनुप मद्धात हविन्दाノ एन अनुपत्यों में चरक्पटित्पत्ता नुपत्ता नुपत्त यहों उम्ध्शिरतत अंभृसित्त्त्त अशुरम निक्तम प्रिद्ना निक्तम वादराम नमो नमा अशुराविक्तम तदाविंदम रामरागव नमो नमा अम रामरागव नमो नमा सित्ध दादि वंद दादि रामरागव नमो नमो नमा में बनी रहे और आप अपने जीवन को धन्य बनाए और जीवन को सफल बनाए आप अपने जीवन के जिस मुकाम पे हो वहां आपको सफलता प्रगति उन्यति के साथ साथ मन की शांति भी मेरे ऐसा राम नौमी के पावन आउसर पर मेरा अशिरवाद है भगवान राम का मंत्र शक्तिपात भगवान ने राम के मंदी में बैठकर उनकी मुर्ति में से जैसे प्राण आये हो और वो सुना रहे हैं ऐसी बत्तिय और सद्दा से सुनिए भगवान राम का आशिरवाद पुर्जा शक्ति सामर्थ्य और भगवान राम जैसी सहने की शक्ति आपको मिले ऐसा ओम दमाहा।